आप हैं SHIKSHA SUDHAR रोजगार के साथ और मैं हूं नीरज। बड़ी खबर आपको दे दें कि STET 9 सितंबर 2020 पुनः परीक्षा ऑनलाइन परीक्षा के संबंध में बड़ा अपडेट आया है। बीएसईबी ने 9 सितंबर की परीक्षा संबंधित बड़ा डिटेल जारी किया है। 12 जिलों में 60 केंद्रों पर होगी परीक्षा। 12 जिलों में 60 केंद्रों पर टीसीएस के माध्यम से परीक्षा होगी। आपको जैसा कि पता था कि बेल्ट्रॉन के द्वारा ये परीक्षा कराई जाएगी, पर बेल्ट्रॉन ने टीसीएस के साथ साझा करके ये परीक्षा लेने की बात की है। और टीसीएस जो रेलवे और एनआईटी और अन्य तरह के बड़े परीक्षाओं का आयोजन करता है और ये देशव्यापी बड़ी संस्था है और टीसीएस के माध्यम से 60 केंद्रों पर 12 जिलों में परीक्षा होगी और परीक्षा संबंधित बड़े कड़े नियम और कानून लगाए गए हैं। हम आपको सभी से वाकिफ़ कराएंगे, साथ में पीडीएफ आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आप देख सकते हैं आर के महाजन अपर मुख्य सचिव के द्वारा ये जारी किया गया है। जिला पदाधिकारी सह मुख्य जिला परीक्षा नियंत्रक और पटना, भोजपुर, नालंदा, औरंगाबाद, गया, समस्तीपुर, दरभंगा, भागलपुर, मुजफ्फरपुर, वैशाली, पूर्णिया एवं छपरा, ये वो ज़िले हैं जहां पर परीक्षा का केंद्र होगा। और 29/8/2020 को ये बड़ा लेटर जारी हुआ है। इस लेटर को हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ के रूप में डाल दिया है, आप डाउनलोड करके देख सकते हैं पूरा लेटर। हम आपको जल्दी से ये खबर देना चाहते थे इस संबंध में, इसलिए आप 60 केंद्रों का डिटेल देख सकते हैं पीडीएफ में, साथ में आप इस लेटर को भी पूरा पढ़ सकते हैं। हम आपको आंशिक रूप से ये लेटर पढ़कर सुनाएंगे, आप समझ सकते हैं कि टीसीएस के माध्यम से परीक्षा की बात है। महाशय, उपयुक्त विषय के संबंध में कहना है कि BIHAR विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आयोजित माध्यमिक STET परीक्षा के संबंध में है लिखा है कि बेल्ट्रॉन द्वारा चयनित एजेंसी टीसीएस आईओएन द्वारा निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर ऑनलाइन विधि से दिनांक 9/9/2020 से 21/9/2020 तक तीन पालियों में आयोजित होगी परीक्षा। परीक्षा का विस्तृत विवरण कार्यक्रम संलग्न है। आप इस लेटर को पूरा पढ़ सकते हैं और इसमें बड़ी हिदायत दी गई है कि मैट्रिक और इंटर की परीक्षा से परीक्षा भिन्न है, इसलिए कड़ाई से पूरे वक्तव्यों को लागू करने की बात है। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस लेटर को देख सकते हैं और डाउनलोड करके पीडीएफ पूरा पढ़ सकते हैं, हमने डाल दिया है। पर बड़ी खबर है कि बिना सिलेबस के परीक्षा, आप समझ सकते हैं कि सिलेबस के संबंध में शिक्षा विभाग ने अभी तक चुप्पी साध रखी है और 9 सितंबर की परीक्षा कोरोना प्रकोप के बीच कहां तक जायज, ये सोचने वाली बात होगी। इस बीच हम आपको बता दें कि केस की सुनवाई की तिथि भी निर्धारित हुई है।
और ऐसा प्रतीत होता है कि ये फाइनल सुनवाई होगी और 31 आठ 2020 को ये तिथि निर्धारित हुई है पटना हाई कोर्ट में और तीन बड़े केसों की सुनवाई होगी। रिजल्ट को लेकर अभ्यर्थियों ने केस किया और SHIKSHA SUDHAR रोजगार की तरफ से वकील डिफेंड करेंगे कि परीक्षा रद्द सही था और अब सिलेबस के साथ परीक्षा हो। ऐसे में हमारे तरफ से तीन बड़े वकील और तीन बड़े केस पटना हाई कोर्ट में। आप समझे कि लिस्टिंग पे चार नंबर पर और तीस नंबर पर, चार नंबर पर दो केस और तीस नंबर पर एक अकेला केस पीके शाही जिसमें अधिवक्ता हैं, और सभी केस पटना हाई कोर्ट की बेंच में इकतीस आठ दो हज़ार बीस को सुनवाई पर और बड़े वकील होंगे इन केसों में। देखना यह है कि इकतीस आठ दो हज़ार बीस की सुनवाई पर इस लेटर का क्या असर पड़ता है जो आज जारी किया गया है। बड़े वकील होंगे इन केसों में और अपना पक्ष SHIKSHA SUDHAR रोजगार भी रखेगा। आपको बता दें कि इकतीस आठ दो हज़ार बीस को पटना हाई कोर्ट में तीन केसों की सुनवाई है और इन सुनवाइयों के बीच आपको ये भी जानना चाहिए कि एडमिट कार्ड त्रुटि सुधार को लेकर शिक्षा मंत्री ने एक बड़ा निर्देश दिया है। सिलेबस को लेकर भी अभ्यर्थियों को एक साथ आना होगा, इस पर भी चर्चा होगी इस वीडियो में। हाई कोर्ट के निर्देश के बावजूद बिना सिलेबस की परीक्षा पर बड़ा सवाल है। आपको ये जानना चाहिए कि बीएसईबी पर कोर्ट की अवमानना का बड़ा केस हो सकता है, क्योंकि SHIKSHA SUDHAR रोजगार के दो बड़े केस और केस में ये ऑर्डर है कि सिलेबस के साथ परीक्षा हो। इस बीच आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं पटना हाई कोर्ट का केस स्टेटस, ई स्टेटस आपके स्क्रीन पर है और तीन केसों की सुनवाई में कौन-कौन केस है, केस संख्या के साथ हम आपको पूरा डिटेल देंगे और इस केस में SHIKSHA SUDHAR रोजगार की जीत एक बार फिर से पक्की है। आप देख सकते हैं इकतीस अगस्त 2020 की तारीख है और बड़े वकीलों के साथ ये केस पटना हाई कोर्ट में है। साथ में पटना हाई कोर्ट में दूसरे केस के संबंध में भी हम आपको डिटेल देने की पूरी कोशिश करेंगे। इकतीस अगस्त की सुनवाई और आप देख सकते हैं सी डब्ल्यू जे सी छिहत्तर बयालीस दो हज़ार बीस ये पहला केस है और दूसरा केस आपके स्क्रीन पर होगा। दूसरे केस का नंबर है सी डब्ल्यू जे सी छिहत्तर इकसठ तीस पाँच दो हज़ार बीस को ये केस फाइल हुआ था और इन दोनों केसों की सुनवाई हमने आपको बताया। इसके साथ एक तीसरा केस भी है जिसकी सुनवाई होगी। आप देख सकते हैं चौथे नंबर पर ये लिस्ट पर है और चार नंबर का मतलब है कि प्रातःकाल में ग्यारह से बारह के बीच में इन दोनों केसों की सुनवाई होगी और बड़ा फैसला आ सकता है परीक्षा रद्द पर। आपको ये जानना चाहिए कि बीएसईबी ने पहले ही परीक्षा रद्द कर दी है और SHIKSHA SUDHAR रोजगार की तरफ से दो बड़े केसों की सुनवाई के बाद सिलेबस की भी चर्चा की गई है, पर अभी तक इस पर शिक्षा विभाग की चुप्पी। आपके स्क्रीन पर तीसरे केस का डिटेल भी हम दे रहे हैं। तीसरा केस तीस नंबर पर लिस्टिंग पर है। केस की सुनवाई के बीच शिक्षा मंत्री का एडमिट कार्ड त्रुटि सुधार पर बड़ा आदेश, बीएसईबी को क्या आदेश दिया गया है उसे भी हम आपको रूबरू कराएंगे। एडमिट कार्ड में त्रुटि सुधार के लिए आदेश दिया गया है। अभ्यर्थी पहुंचे थे शिक्षा मंत्री के पास 27 अगस्त 2020 को और आपके स्क्रीन पर वो लेटर होगा, आप देख सकते हैं। दिनांक 27 आठ 2020 को एडमिट कार्ड त्रुटि सुधार, हजारों अभ्यर्थियों के एडमिट कार्ड में तरह तरह की त्रुटियां हैं और आप देख सकते हैं मामला गंभीर है, निर्देश अनुसार वर्णित तथ्यों के आलोक में नियमानुसार सुधार हेतु शीघ्र कार्रवाई की जाए। ये शिक्षा मंत्री का मुहर भी आप देख सकते हैं और उनके द्वारा जो लिखा गया कि मामला गंभीर है, इस पर कार्रवाई की जाए। और देखना यह है कि 27 अगस्त के इस आदेश के बाद अब बीएसईबी इस पर क्या कार्रवाई करती है, क्योंकि हजारों अभ्यर्थियों के एडमिट कार्ड में त्रुटि है और ऐसे में पटना हाईकोर्ट में एक पीआईएल भी दायर है और पीआईएल की सुनवाई भी जल्द होने वाली है। अगर एडमिट कार्ड में त्रुटि सुधार के संबंध में बड़ा आदेश आता है तो बीएसईबी को 9 सितंबर की तारीख को बदलना होगा। साथ में बिना सिलेबस की परीक्षा, फिर से बिना सिलेबस की परीक्षा सामने आ रही है। ऐसे में अगर सिलेबस पर बीएसईबी ने कोई बड़ा कदम नहीं उठाया तो 9 तारीख की परीक्षा ऐसे ही रद्द मानी जाए और अगली तिथि निर्धारित होगी। कोरोना प्रकोप के बीच आप समझ सकते हैं, जब यातायात के साधन नहीं हैं और अभ्यर्थी पिछले 6-7 महीने से कोई भी पढ़ाई नहीं कर रहे, इंस्टीट्यूट बंद है और कोरोना में सब कुछ लॉकडाउन में है, ऐसे इस बीच में परीक्षा का औचित्य कहीं चुनावी रोटी सेकने का नया फॉर्मूला तो नहीं, ये अभ्यर्थी पूछ रहे हैं। ऐसे में SHIKSHA SUDHAR रोजगार की तरफ से 3 बड़े नोटिस भेजे गए बीएसईबी को कि जल्द से जल्द सिलेबस पर कोई वक्तव्य दिया जाए, साथ में एडमिट कार्ड त्रुटि सुधार पर भी वक्तव्य दिया जाए, पर बीएसईबी की तरफ से अभी तक कोई जवाब हमें नहीं मिला है। इस बीच हम अभ्यर्थियों से ये कह दें कि अभ्यर्थी तैयार रहें, बिना सिलेबस की परीक्षा हम नहीं मानेंगे और सिलेबस की जंग जारी है। आप ये समझें कि पिछले परीक्षा में भी सिलेबस नहीं था और इस कारण से बीएसईबी ने परीक्षा रद्द करने का एक कारण सिलेबस भी दिया था। अब फिर से बिना सिलेबस की परीक्षा, ये कहाँ का इंसाफ है। सिलेबस जारी करने के बाद अभ्यर्थी को कम से कम 45 दिन का वक्त देना चाहिए था बीएसईबी को। और आप अभ्यर्थी जो भी सिलेबस के समर्थन में हैं, आप अभ्यर्थियों से कहना चाहेंगे कि इस संबंध में अवमानना का एक केस पटना हाईकोर्ट में जल्द ही दाखिल होने जा रहा है, जिसके लिए आर्थिक रूप से आपको आगे आना चाहिए। आप अभ्यर्थियों को यह समझना चाहिए। ऑनलाइन परीक्षा के तामझाम को तो दिखा दिया गया, 12 शहरों में 60 केंद्रों पर टीसीएस के द्वारा यह परीक्षा की बात सामने आ गई, पर सिलेबस का क्या? बिना सिलेबस के फिर से परीक्षा होगी, फिर से अभ्यर्थी औंधे मुंह गिरेंगे। जब पटना हाईकोर्ट का बड़ा निर्देश है कि सिलेबस जारी होना चाहिए तो सिलेबस क्यों नहीं? आप समझे कि टीसीएस जो रेलवे और अन्य बड़े परीक्षाओं को करवाती है, पहले अभ्यर्थी कहते थे कि बेल्ट्रॉन के माध्यम से परीक्षा कदाचार युक्त होगी, पर आप समझे कि टीसीएस में किसी प्रकार के कदाचार की कोई संभावना नहीं है और बड़ी परीक्षा होगी, पर सिलेबस कहाँ है? अगर सिलेबस अभ्यर्थियों को मिलता तो आप समझे कि इस कोरोना प्रकोप के बीच अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर होती, पर सिलेबस पर सरकार चुप्पी साधे हुए है, पर SHIKSHA SUDHAR रोजगार चुप्पी नहीं साधेगा। और 1 से 2 तारीख के बीच में पटना हाईकोर्ट में इस संबंध में एक बड़ा केस हम दायर करेंगे, जिसमें सिलेबस की मांग होगी। बिना सिलेबस के परीक्षा मंजूर नहीं है। आप अभ्यर्थियों को हमने जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, गूगल पे और पेटीएम नंबर दिया है, हम आपसे ये निवेदन करेंगे कि सिलेबस की मांग को लेकर जो बड़ा केस पटना हाईकोर्ट में होगा उसके लिए आर्थिक रूप से आगे आए, क्योंकि सरकार और शिक्षा विभाग अब राजनीतिक रोटी सेकने के लिए इस परीक्षा को करा रही है, ना कि आपके भविष्य के लिए। आप समझे कि कोरोना प्रकोप के बीच जब पूरा विश्व त्राही त्राही है और अभ्यर्थी इस इन्फेक्शन भरे माहौल में, संक्रमण भरे माहौल में कैसे परीक्षा दे पाएंगे। आप अभ्यर्थियों से निवेदन, SHIKSHA SUDHAR रोजगार का हम हाथ जोड़कर निवेदन करेंगे, आगे आए। संपर्क सूत्र आपके स्क्रीन पर है, साथ में विभिन्न जानकारियाँ भी आपके स्क्रीन पर है। अभी नहीं तो कभी नहीं, ये आखिरी मौका है। जो भी अभ्यर्थी सिलेबस के लिए हमारे साथ है उनसे निवेदन करेंगे कि संपर्क सूत्र आपने देखा है और विभिन्न जानकारियाँ भी देखी है, आप जल्द से जल्द हमसे संपर्क करें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में 60 केंद्रों का पूरा डिटेल और नियम कानून का लेटर सभी उपलब्ध है, आप डाउनलोड कर सकते हैं। पर बड़ी बात यह है कि बिना सिलेबस के परीक्षा आपको मंजूर है अगर, तो आप परीक्षा बेशक दीजिए, पर हम ये मंजूर नहीं करेंगे। और आप अभ्यर्थियों से निवेदन करेंगे कि बड़ा केस होगा, आप अभ्यर्थियों को भी आगे आना चाहिए। कोरोना प्रकोप के बीच आप समझें कि कैसे बिना सिलेबस के परीक्षा को आप मंजूर करेंगे। अभ्यर्थी डिप्रेशन में है, सरकार राजनीति रोटी सेकने में मस्त है।